नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और आज हम बात करने वाले हैं ADA test के बारे में, एडिनोसिन डीएमाइनेज। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टेस्ट होता है और इसका फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, अब ADA test क्यों किया जाता है, इसके पीछे कारण क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, वो सारा चीज़ हम डिस्कस करेंगे इस video में, आपको कंप्लीट समझाऊंगा। और ADA is an enzyme involve in purine metabolism. तो इतना तो समझ में आ गया कि ADA क्या है, एक एंजाइम है। क्या है? एंजाइम है। अब इस टेस्ट को परफॉर्म क्यों किया जाता है, इसके पीछे आपको फंक्शन समझना होता है। ठीक है, किसी भी टेस्ट को जब भी परफॉर्म आप करते हैं तो उसका फंक्शन अगर आपको मालूम है कि भाई इस चीज़ का पर्टिकुलर फंक्शन क्या है या इम्पोर्टेंट रोल क्या है आपके बॉडी के अंदर, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस चीज़ के लिए हम इस टेस्ट को परफॉर्म कर रहे हैं। समझ आ रहा है आपको? चाहे कोई भी टेस्ट हो, कितने भी प्रकार के टेस्ट हो, अगर उसका पर्टिकुलर फंक्शन आपको मालूम चल जाता है तो आप पता लगा सकते हैं कि हाँ ये एबनॉर्मलिटी हो सकता है जिसकी वजह से ये बढ़ा हुआ आ रहा है इसका रेंज या घटा हुआ आ रहा है। समझ में आ रहा है? तो फंक्शन अगर इसकी हम बात करें, development and maintenance the immune system. Immune system, यहाँ पर नाम क्या आ गया, इम्यून सिस्टम। अब जैसे कि सीबीसी जब हम बता रहे थे तो सीबीसी में आपको एक चीज़ मैंने बताया था कि सीबीसी टेस्ट में डब्ल्यूबीसी जो कि आपके अगर बढ़े हुए आते हैं तो कोई इन्फेक्शन आपके बॉडी में चल रहा होता है जिसके वजह से डब्ल्यूबीसी बढ़े हुए आते हैं। ठीक है, लेकिन पर्टिकुलर किस वजह से बढ़ रहा है, कौन सी बीमारी के कारण या कौन से पर्टिकुलर इन्फेक्शन उस पेशेंट को हुआ है जिसके वजह से डब्ल्यूबीसी बढ़ा हुआ है, ये मालूम नहीं चलता है डब्ल्यूबीसी बढ़ने से। ठीक है, उसके लिए हमें पर्टिकुलर बीमारी के लिए एक टेस्ट परफॉर्म करना पड़ेगा, तब हम पता लगा सकते हैं कि हाँ उस वजह से बढ़ सकता है। उसी तरीके से ये ADA test है। ADA test ज़रूरी नहीं है कि किसी एक पर्टिकुलर डिसीज को इंडिकेट कर रहा हो कि ये बीमारी इसको होने के कारण ADA बढ़ा हुआ आता है। बहुत सारे ऐसे कंडीशन है जिसकी वजह से ये ADA बढ़ा हुआ दिख सकता है। ठीक है, जैसे कि लिम्फोमा या ल्यूपस सार्कोइडोसिस, उस कंडीशन में भी ये ADA बढ़ता है। लेकिन डॉक्टर इसको कब सजेस्ट करता है अधिकतर, ठीक है, हम उस पर बात करेंगे। तो जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है या टीबी की जो बीमारी होता है, उस कंडीशन में अगर पेशेंट के अंदर इन्फेक्शन है लेकिन डॉक्टर को लग रहा है कि ये हो सकता है लेकिन उसको कंफर्म नहीं है, ठीक है, तो उस सिचुएशन में क्या करेगा, जैसे कि पल्मोनरी और एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी आप लोगों ने सुना होगा, तो उस सिचुएशन में क्या होता है, ADA test करके देखा जाता है। उसमें बहुत सारे फ्लूइड्स हैं जो कि आपके बॉडी में पाए जाते हैं, साइनोवियल, सीएसएफ, एसाइटिक, पेरिकार्डियल और प्लूरल फ्लूइड। ठीक है, तो हम टीबी का अगर हमें डाउट लग रहा है तो हम प्लूरल फ्लूइड से ये टेस्ट परफॉर्म करेंगे। किससे? प्लूरल फ्लूइड से। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाता है जो कि लंग्स के आजू बाजू आप उसके माध्यम से, निडल के माध्यम से निकाला जाता है प्लूरल फ्लूइड, वो फिजिशियन या डॉक्टर जो एक्सपर्ट होता है वो ये सैंपल को एस्पिरेट करता है, ठीक है। हर कोई ये सैंपल नहीं ले सकता है क्योंकि जो चेस्ट होता है वहाँ से निडल डाल करके इस फ्लूइड्स को, प्लूरल फ्लूइड को निकाला जाता है। देन उसके बाद उस फ्लूइड से टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, ADA test. और ADA test सिंपल है, बायोकेमिकल टेस्ट होता है और उससे आप टेस्ट लगा करके पता लगा सकते हैं कि प्लूरल फ्लूइड में जो आपका ADA test है उसकी मात्रा कितनी है। अब ये मात्रा का अगर पता लगाना है तो इसमें मैं एक चीज़ पहले आपको बता दूं, ये जो ADA एंजाइम है, ठीक है, ये एक्टिवेटेड लिम्फोसाइट, ठीक है, जो लिम्फोसाइट हैं अगर वो एक्टिवेटेड रहेंगे तब ये ADA की मात्रा बढ़ेगा। समझ में आ, इतना समझ में आ रहा है क्या चीज़ मैंने बोला कि जब ये लिम्फोसाइट है, अगर लिम्फोसाइट एक्टिवेटेड होंगे तब आपका ADA का लेवल जो है इंक्रीज होगा। अब ये लिम्फोसाइट कब बढ़ेगा या लिम्फोसाइट कब एक्टिवेट होगा? जब पेशेंट को कोई इन्फेक्शन होगा। स्पेशली हम यहाँ पर केवल टीबी की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? टीबी की बात कर रहे हैं। तो टीबी के कंडीशन में क्या होगा, लिम्फोसाइट एक्टिवेट होंगे और जब लिम्फोसाइट एक्टिवेट होंगे तो ADA की मात्रा बढ़ेगा। समझ आ रहा है? तो अब कितना बढ़ेगा ये हम कैसे पता करेंगे और कितना बढ़ा हुआ आएगा तब हमें मालूम चलेगा कि भाई इसको टीबी हो सकता है या टीबी का इन्फेक्शन हो सकता है। तो उसके लिए यहाँ पर ये किसी भी पर्टिकुलर रेंज इसका है नहीं, लेकिन 100 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर, ठीक है, तो ये इसमें अगर 100 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर से ज़्यादा अगर इसका वॉल्यूम आ रहा है तो ADA का, तब हम कह सकते हैं कि उस पेशेंट को क्या हो सकता है, टीबी हो सकता है। समझ आ रहा है? तो बाकी चीज़ों के लिए ब्लड से भी टेस्ट किया जा सकता है, ऐसा नहीं कि ब्लड से टेस्ट नहीं किया जा सकता है, लेकिन पर्टिकुलर ये आप टीबी के लिए अगर हम बात करेंगे तो ये प्लूरल फ्लूइड से ही किया जाएगा। अगर लंग्स में इन्फेक्शन है, ठीक है, एक्स्ट्रा पानी वगैरह भरा है, तो आप लोगों को देखने को मिलता है कि जो टीबी का पेशेंट होता है उसमें एक्स्ट्रा पल्मोनरी के केसेस में, पल्मोनरी केसेस भी होता है, तो ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो ये देखा भी गया है कि ये जो 100 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर जो इसका रेंज रखा गया है, तो ये देखा गया है कि टीबी के कंडीशन में ही एडी की मात्रा इतनी बढ़ी हुई आती है, तो इसलिए ये टेस्ट सजेस्ट किया जाता है। इतना समझ में आ गया, बिल्कुल सिंपल भाषा में आप समझ लीजिए इसको, ठीक। तो ये इतना क्लियर हो गया आपको। बाकी ब्लड से भी आओ, बाकी ये जो यहाँ पर फ्लूइड्स दिए हुए हैं अदर फ्लूइड्स, उससे भी आप टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं, उससे भी ADA की मात्रा का आपको पता चल जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि प्लूरल फ्लूइड से ही आप करेंगे। तो ये सारा चीज़ है, तो आपको समझ में आ गया हो ADA के बारे में पूरा कंप्लीट।
आशा करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट्स में सवाल कर दीजिए। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट्स भी ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबाइए ताकि इसी तरीके से BMLT, DMLT, laboratory technologist के लिए video आपको समय पर मिलता रहेगा। Thank you so much. और मेरे को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। सारी चीज़ों का लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Thank you so much.